Hello everyone, welcome to knowledge iq studio. मैं lakhan भारद्वाज आपका अपने current affairs शो में स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सब? आज है 27 जुलाई और 27 जुलाई से रिलेटेड जितने भी current affairs होंगे मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड आपको सारे फैक्ट बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। मैं लास्ट में आपसे होमवर्क का क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। चलिए आज ही current affairs शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, where is India's first honey testing laboratory establish recently? इसका मतलब ये है भारत की पहली शहद परीक्षण प्रयोगशाला हाल ही में कहाँ स्थापित की गई? तो भारत की पहली फर्स्ट हनी टेस्टिंग लैब कहाँ पे स्थापित की गई है? इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, गुजरात। भारत की पहली शहद परीक्षण प्रयोगशाला गुजरात में स्थापित की गई। देखते हैं इसके बारे में। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड मतलब नेशनल बी बोर्ड एनबीबी के सहयोग से राष्ट्रीय डेयरी विकास board national dairy development board NDDB द्वारा आनंद जिले में, गुजरात के आनंद जिले में स्थापित भारत की विश्व स्तरीय अत्याधुनिक शहद परीक्षण प्रयोगशाला honey testing lab video conference के माध्यम से शुभारंभ किया। इसका मतलब ये है कि हमारे कृषि कल्याण किसान कल्याण मंत्री कौन है? नरेंद्र सिंह तोमर। और उन्होंने राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड और डेयरी जो बोर्ड है हमारा राष्ट्रीय डेयरी बोर्ड, उसके सहयोग से गुजरात के आनंद जिले में, आनंद सिटी है गुजरात की, वहाँ पे भारत की पहली शहद परीक्षण प्रयोगशाला शुरू की वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए। इससे किसानों की जो उत्पादकता है वो बढ़ेगी और उनको लाभ होगा। तो ध्यान रखिएगा, भारत की पहली शहद परीक्षण प्रयोगशाला कहाँ पर शुरू की गई, कहाँ पर स्थापित की? तो गुजरात में और गुजरात के आनंद जिले में। Move next question, who has authored the book titled the end game? The end game नामक पुस्तक किसने लिखी? तो एंड गेम किसने लिखी है? इसका करेक्ट आंसर है option C, S Hussain Zaidi. S Hussain Zaidi ने द एंड गेम नामक पुस्तक लिखी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। Move next question, COVID nineteen lab initiative has been started by which of the following? इसका मतलब ये है कोविड नाइन्टीन लॉ लैब पहल निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू की गई? तो कोविड नाइन्टीन लॉ लैब है वो किसके द्वारा शुरू की गई पहल है? ऐसा करेक्ट आंसर है Option D both first and third, मतलब यूएनडीपी और डब्ल्यूएचओ द्वारा मिलकर कोविड नाइन्टीन लॉ लैब पहल को शुरू किया गया। देखते हैं इसके बारे में। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन मतलब डब्ल्यू एच ओ ने अन्य प्रमुख निकायों के साथ मिलकर Covid nineteen law lab W W W dot Covid law lab dot O R G की शुरुआत की। किसने? डब्ल्यू एच ओ ने। किसके साथ मिलकर की? यू एन डी पी के साथ। तो ध्यान रखिएगा, ये इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे यह देशों की दुनिया भर में महामारी का प्रबंधन, जो कोविड नाइन्टीन महामारी है, उसका मैनेजमेंट कर पाएगी और मजबूत कानूनी ढांचा स्थापित करने में लागू करने में मदद करेगी। Covid nineteen law lab United Nations Development Programme मतलब यूएनडीपी और डब्ल्यू एच ओ का संयुक्त परियोजना है। किसकी? तो इसका आंसर ये रहेगा कि डब्ल्यू एच ओ और यूएनडीपी द्वारा मिलकर कोविड नाइन्टीन लॉ लैब की स्थापना हुई या फिर यह पहल शुरू की गई। किसके द्वारा? यूएनडीपी मतलब यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम और W H O World Health Organization, इन दोनों ने मिलकर Covid nineteen law law lab ये पहल शुरू की। Move next question. Which of the following has launched its one-stop fintech payment solution UPI Auto Pay? इसका मतलब ये है निम्नलिखित में से किसने अपना वन स्टॉप फिनटेक भुगतान समाधान मतलब payment solution UPI auto pay launch किया? तो इसमें से किसने यूपीआई ऑटो पे लॉन्च किया है अपना? इसका करेक्ट आंसर है option B NPCI, National Payment Corporation of India. तो एनपीसीआई ने अपना फर्स्ट फिनटेक भुगतान समाधान first fintech payment solution UPI auto pay शुरू किया। देखते हैं इसके बारे में। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम मतलब एनपीसीआई ने अपने आवर्ती भुगतानों के लिए यूपीआई ऑटो भुगतान सुविधा शुरू की। इससे फ़ायदा क्या होगा? तो एनसीपी एनपीसीआई ने कहा कि यूपीआई 2.0 के तहत एक नई सुविधा की शुरुआत की गई। इसके तहत उपभोक्ता जो यूज़र हैं, जो कस्टमर हैं, वो मोबाइल बिल, बिजली बिल, ईएमआई भुगतान, बीमा, म्यूचुअल फंड, आवागमन मतलब ट्रेवल्स, मेट्रो का भुगतान जैसे जितने भुगतान हैं वो यूपीआई ऐप के जरिए दे सकेंगे। ऐसा एनपीसीआई ने कहा कि यूपीआई के थ्रू इतने सारे जो बिल्स वगैरह हैं ये सारे यूपीआई ऐप के थ्रू दे सकेंगे। एन एनपीसीआई ने यह भी कहा कि इस सुविधा के तहत दो हज़ार रुपये तक के भुगतान के लिए किसी पिन की ज़रूरत नहीं है। मतलब दो हज़ार तक के जो भुगतान होंगे, जो पेमेंट होंगे, उस पर किसी पिन की ज़रूरत नहीं होगी, वो ऑटो पे हो जाएंगे। अच्छा, इससे ऊपर के जो पेमेंट होंगे उसके लिए पिन की आवश्यकता होगी। तो ध्यान रखिएगा, एनपीसीआई ने ऑटो पे, यूपीआई ऑटो पे नामक एक सुविधा है वो शुरू की। किसने? एनपीसीआई ने। Move next question.
Which of the following in partnership with ICICI Lombard has announced the launch of hospital daily cash benefits under group safeguard insurance? निम्नलिखित में से किसने आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के साथ साझेदारी में ग्रुप सेफगार्ड इंश्योरेंस के तहत अस्पताल में डेली कैश बेनिफिट्स शुरू करने की घोषणा की? इसका मतलब ये है कि आईसीआई लोम्बार्ड के साथ किसने साझेदारी की, किसके लिए? डेली कैश बेनिफिट होते हैं जो हॉस्पिटल्स में, उसके थ्रू। इसमें कौन सा इंश्योरेंस होगा? ग्रुप सेफगार्ड इंश्योरेंस। तो आईसीआई आई आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के साथ ग्रुप सेफगार्ड इंश्योरेंस में किसने साझेदारी की? ऐसा करेक्ट आंसर है फोन पे, ऑप्शन डी। फोन पे ने आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के साथ साझेदारी की, ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं इसके बारे में। तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस ने फोनपे के साथ मिलकर अस्पताल का दैनिक नगद लाभ शुरू किया। जो डेली कैश पेमेंट होता है उसमें जो बेनिफिट्स मिलेंगे उसके लिए शुरू किया। किसने? आईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस ने फोनपे के साथ साझेदारी की। इससे ये फ़ायदा होगा कि अनुकूलित जो खरीदार होते हैं अस्पताल में, जो पेशेंट होते हैं, वो एक सुनिश्चित राशि प्राप्त करने के लिए अनुमति देती है। बीमा कंपनी से राशि का दावा करने के लिए ग्राहकों को अस्पताल के बिल का भुगतान नहीं करना होगा। मतलब पहले वो अस्पताल का बिल भुगतान नहीं करेंगे, ऑटोमेटिकली बीमा कंपनी देगी। ये देखा हुआ है कि बीमा कंपनी राशि का दावा करने के लिए ग्राहकों को अब अस्पताल के बिल का उप, उप, उत्पादन करने के लिए आवश्यकता नहीं है। ये किसके तहत, किस इंश्योरेंस के तहत ये साझेदारी की है? ग्रुप सेफगार्ड इंश्योरेंस। ये ग्रुप सेफगार्ड इंश्योरेंस लॉन्च किया गया है। Move next question. Who launched the restruct, restruct scheme, restruct scheme for PM's Award for Excellence in Public Administration 2020 recently? हाल ही में लोक प्रशासन 2020 में उत्कृष्टता के लिए पीएम पुरस्कार के लिए पुनर्गठन योजना किसने शुरू की? तो पीएम पुरस्कार के लिए पुनर्गठन योजना किसने शुरू की है? ऐसा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए जितेंद्र सिंह। ये हमारे राज्य मंत्री हैं जितेंद्र सिंह, और इन्होंने पीएम उत्कृष्टता पुरस्कार के लिए पुनर्गठन योजना शुरू की। देखते हैं इसके बारे में। केंद्रीय राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने PM award scheme for excellence public administration की शुरुआत की। इस अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस योजना के तहत देश भर में सिविल सेवकों द्वारा किए गए अविस्मरणीय कामों के लिए उन्हें अवार्ड से नवाजा जाता है। किसके लिए दिया जाता है ये?
तो देश भर में जो सिविल सेवक हैं उनकी जो उनके जो अविस्मरणीय काम है, उनके जो जितने भी बढ़िया काम हैं उनके लिए ये अवार्ड दिया जाता है। राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने बताया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में योजना को फिर से शुरू किया गया है। मतलब ये इससे पहले भी योजना शुरू की जा चुकी है, इसको दोबारा शुरू किया गया है। किसके द्वारा शुरू किया गया है? हमारे केंद्रीय राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा। ध्यान रखिएगा। Move next question, what is the theme of India Idea Summits 2020 addressed by PM Modi? PM Modi द्वारा संबोधित इंडिया आइडिया समिट 2020 का विषय क्या है? तो 2020 का विषय क्या है इंडिया आइडिया समिट का, क्या थीम है इसकी? इसका करेक्ट आंसर है option B, building a better future, बेहतर भविष्य का निर्माण। आप जिसमें याद करना चाहे याद कर लीजिएगा। तो option B building a better future ये थीम है India idea summit idea summit 2020 की, बेहतर भविष्य का निर्माण, ध्यान रखिएगा। और ये पीएम मोदी द्वारा होस्ट की गई। Move next question, India target to reach dash spot in World Bank easy of doing business ranking. Bharat ने वर्ल्ड bank की easy of doing business ranking में किस स्थान पर पहुंचने का लक्ष्य रखा है? तो भारत 2020 में किस स्थान पर पहुंचेगा ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस में? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 50। पचासवीं रैंक पाने का लक्ष्य रखा है इंडिया ने ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए। देखते हैं इसके बारे में। 2019 में भारत विश्व भारत विश्व bank easy of doing business ranking में 190 देशों में तिरसठवें स्थान पर रहा। तो ध्यान रखिएगा 2019 की बात करें तो World Bank easy of doing World Bank की जो ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस की जो रैंकिंग है उसमें इंडिया 190 कंट्रीज में तिरसठवें स्थान पर रहा था 2019 में। 2019 में कितने स्थान पर रहा था? सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री नंबर पे। अब 2020 में भारत ने जो लक्ष्य रखा है, जो एम रखा है, वो 50 पर पहुंचने का रखा है कि अब 50 पर आना है। ध्यान रखिएगा ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस में जो लक्ष्य रखा है 2020 का वो 50 रैंक का रखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। Move next question, which is South Asia's first league that joined World Leagues Forum? विश्व लीग फोरम में शामिल होने वाली दक्षिण एशिया की पहली लीग कौन सी है? तो ऐसी कौन सी लीग है, पहली लीग है जो दक्षिण एशिया विश्व लीग फोरम में शामिल हो रही है? इसका करेक्ट आंसर है option C Indian Super League. Indian Super League पहली लीग है जो विश्व लीग फोरम में शामिल हो रही है, दक्षिण एशिया की पहली लीग है। देखते हैं इसके बारे में।
Hero Indian Super League I S पेशेवर फुटबॉल लीग के संग विश्व लीग फोरम डब्ल्यू एल एफ के साथ जुड़ गया। ये जो इंडियन सुपर लीग है ये फुटबॉल लीग के संग है, ये फुटबॉल लीग का एक, अ, सम-, समूह है और ये विश्व लीग फोरम में जुड़ने वाला पहला साउथ एशिया का लीग है। वह डब्ल्यू एल एफ में शामिल होने वाले दक्षिण एशिया और एशिया में सातवें स्थान का पहला लीग है। किसने स्थान पर? सातवें में से पहला लीग है, मतलब सेवन टोटल हैं, उनमें से पहला लीग है कौन सा? इंडियन सुपर लीग। ध्यान रखिए। Next question, who authored the book titled Pandemic Century? The Pandemic Century नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, Mark Honigsbaum. Mark Honigsbaum the Pandemic Century नामक पुस्तक के लेखक हैं। इतनी बात ध्यान रखिएगा। ये कल का जो मैंने आपको होमवर्क क्वेश्चन दिया था उसका आंसर ये है, which state has announce a two year jail term and one lakh fine for not wearing mask and violation of COVID nineteen protocol. इसका मतलब ये था किस राज्य ने मास्क न पहनने और कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर दो साल की जेल की सजा और एक लाख रुपए का जुर्माना की घोषणा की। तो किस राज्य ने की थी? इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, जैसा आप देख पा रहे हैं ऑप्शन मतलब झारखंड ने शुरुआत की कि कोविड नाइन्टीन पर के तहत जिसने मास्क नहीं पहना या प्रोटोकॉल का उल्लंघन किया उनको दो साल की सजा होगी और एक लाख रुपए के जुर्माना होगा। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है, Which year was declared as International Years of Fruits and Vegetables by United Nations? संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस वर्ष को फलों और सब्जियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया? तो फलों और सब्जियों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष किसे घोषित किया गया? इसका आंसर मुझे कमेंट्स में कमेंट करके बताइएगा और इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लिखिएगा। आज हमने 27 जुलाई के जितने भी current affairs आपके साथ डिस्कस किए। और आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझे फेसबुक और Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक Telegram का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.